Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज का जो मैं टॉपिक लेकर आया हूँ कि जो भी लोग Ghaziabad से court marriage करना चाहते हैं इस lockdown के टाइम में, तो क्या उनकी court marriage हो सकती है या अभी उन्हें इंतज़ार करना पड़ेगा कुछ टाइम तक court marriage करने के लिए। तो अगर आप सभी लोग Ghaziabad से court marriage करना चाहते हैं तो ये वीडियो आप ही लोगों के लिए है और इस वीडियो में हम सारे पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे कि किसकी किसकी मैरिज हो सकती है इस टाइम में, क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होते हैं, क्या प्रॉपर एज चाहिए होती है, इस बारे में हम इस वीडियो में पूरा डिस्कस करेंगे। और मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करो ताकि जो भी लोग इस टाइम में court marriage करना चाहते हैं उनकी हेल्प हो सके। और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप सभी लोगों के पास इस तरीके की वीडियोस आती रहें और आप लोग ये सारी वीडियोस को देखते रहें। चलो बिना टाइम वेस्ट करते हुए हम स्टार्ट करते हैं। मैं आप सभी लोगों को बता देना चाहता हूं कि अगर आप लोग Ghaziabad से court marriage करना चाहते हैं तो चाहे कहीं पर भी कुछ भी lockdown चल रहा हो या कुछ भी हो, तो कुछ स्टेट को छोड़ के हर स्टेट में अभी भी court marriage हो सकती है, कोई दिक्कत की बात नहीं है अगर आप लोग court marriage करना चाहते हैं तो। तो इसी तरीके से अगर आप लोग Ghaziabad में court marriage करना चाहते हैं तो आप लोगों की court marriage बड़े प्यार से हो जाएगी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बस वही बात कि आप लोगों के पास सारे डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, सारे लीगल डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, आप लोगों की एज पूरी कंप्लीट होनी चाहिए। जैसे एज में मैं बता देना चाहता हूँ कि लड़के की उम्र 21 साल से ज़्यादा होनी चाहिए और लड़की की उम्र 18 साल से ज़्यादा होनी चाहिए। अगर आप मुस्लिम हैं तो पहले आपका निकाहनामा होगा, निकाहनामा होने के बाद रजिस्टर्ड मैरिज होगी। और अगर आप लोग हिंदू हैं तो सबसे पहले आपकी आर्य समाज की मैरिज होगी, आर्य समाज की मैरिज होने के बाद फिर आपकी रजिस्टर्ड मैरिज होगी। इसमें जो सेम डे मैरिज होती है तो इसमें किसी भी तरीके का नोटिस वगैरह घर पे नहीं जाएगा। आप लोगों को बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी तरीके का कोई नोटिस आप लोगों के घरों पे नहीं जाएगा और आप लोग बड़े ही ईजी वे में court marriage कर सकते हैं। और अगर जो हिंदू मुस्लिम है, अगर वो लोग भी court marriage करना चाहते हैं तो इस टाइम पे स्पेशल मैरिज एक्ट के तहत ही court marriage हो पाएगी, जिसमें थोड़ा सा टाइम लगता है और जिसमें डॉक्यूमेंट की पूरी वेरिफिकेशन की जाती है। डॉक्यूमेंट्स में अगर मैं आपको बता दूं तो लड़का लड़की दोनों को आधार कार्ड चाहिए होता है, दोनों का बर्थ सर्टिफिकेट, एज को प्रूव करने वाला कोई भी एक डॉक्यूमेंट जैसे बर्थ सर्टिफिकेट या टेंथ क्लास की मार्कशीट या ड्राइविंग लाइसेंस या पासपोर्ट, इनमें से कुछ होना चाहिए। या कोई भी लोकल आईडी होनी चाहिए। लोकल आईडी में जैसे PAN card, voter ID card, ration card, इस तरीके की कोई भी एक लोकल आईडी होनी चाहिए। तो आप लोगों की court marriage इस कोरोना टाइम में भी, इस lockdown के टाइम में भी हो सकती है।
कोई किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। धीरे धीरे कोरोना के सारे केसेस अब कम होते जा रहे हैं, तो आप लोग अगर court marriage करना चाहते हैं तो आप लोग बड़े इजी वे में कर सकते हैं। किसी भी तरीके की आपको कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। आप लोग हमारे दी गई इस हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। हमारी जो टीम के मेंबर के लोग हैं वो आप लोगों की पूरी मदद करने की कोशिश करेंगे कि आप लोग किस तरीके से court marriage कर सकते हैं और आप लोगों को किस टाइम पे आना पड़ेगा। टाइम का जो आपको बुकिंग स्लॉट दिया जाएगा उस टाइम पे ही आपको आना पड़ेगा और बिल्कुल भी भीड़ भाड़ नहीं करनी पड़ेगी। कम से कम लोगों को आना पड़ेगा ताकि आप लोगों की मैरिज हो सके। जब भी मैरिज करना चाहते हो तो आप लोगों के पास दो विटनेस होना कंपलसरी है, दो विटनेस का होना ज़रूरी है। उनका भी आधार कार्ड होना चाहिए, तभी जाके आपकी court marriage हो सकती है, रजिस्टर्ड मैरिज हो सकती है। तो अगर आप अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें, हमारे इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग हमारी वीडियो को इसी तरीके से अपना प्यार टाइम टू टाइम देते रहें।